साथ्यों, समाज जीवन में कुछ बातें, समय के साथ इतनी गुल मिल जाती हैं कि कई बार उन चीजों का एक प्रकार चे मन में स्थाही भाव बन जाता है, स्थाही मान दिया जाता है। ये भाव आ जाता है कि कुछ बढ़लेगा ही नहीं, बस ऐसे ही चलेगा। आर्टिकल 370 अनुछे 370 के साथ भी ऐसा ही हुआ। उसमें जम्मू कश्मीर और रदा के हमारे भावेनों की, हमारे बच्चों की जो हानी हो रही थी, उसकी चर्चा ही नहीं होती थी। हैरानी की बात ये है कि आप किसी से भी बात करें, तो कोई ये भी नहीं बता पाता था कि अनुछे 370 से जम्मू कश्मीर के लोगों के जीवन में क्या लाब हुआ। भाई और बहनों, आर्टिकल 370 और 35A ने जम्मू कश्मीर को अलगावात, आतंकवात, परिवारबात, और व्यवस्थाओं में बड़े पैमाने पर फैले ब्रस्टाचार के अलावा कुछ नहीं दिया। इन दोनों अनुछेत का देश के खिलाप कुछ लोगों की भावनाए भड़काने के लिए पाकिस्तान द्वारा एक सस्त्र के तौर पर इस्तमाल किया जा रहा था। इसकी वजह से पिछले तीन दसक में लगभग 42,000 निर्दोष लोग 42,000 यह आंकडा किसी की भी आंख में चांसू ला देता है। 42,000 निर्दोष लोगों को अपने जान गवानी पड़ी। जम्मु कश्मीर और लदाक का विकास उस गती से नहीं हो पाया जिसका वो हकदार था। अब व्यवस्था की एक कमी दूर होने से जम्मु कश्मीर और लदाक के लोगों का वरतमान तो सुद्रेगाही उनका भविश भी सुरक्षित होगा।